दोस्तो हमारे धर्ते बहुत ही बिचितर है लेकिन उसे भी कई गुना बिचितर यहां पाए जाने वाले जानवार है इन जानवारों में से कुछ का आकार तो इतना छोटा है कि आपकी हथेली में भी समाज आए वहीं दूसरी तरफ कुछ अकार में इतने बड़े और खतरनाक है जो इनसान को एक ही जटके में खत्म कर सकते हैं इनसान से पहले पिर्थिवी पर कुछ बहुत ही विसाल जानवार रहते थे जिन में से कुछ तो अभी भी धर्थि पर मोजूद है और कुछ तो बिलूप तो हो चुके हैं तो दोस्तो चलिए दिखाते आपको इस वीडियो में दुनिया के 10 सबसे बड़े और खतरनाक जानवारों के बारे में तो दोस्तो इस वीडियो को पूरा देखे दोस्तो जब भी दुनिया के सबसे बड़े जनवारों की बात होती है तो इसमें वेल सार का नाम जरूर आता है यह दुनिया की सबसे बड़े मचली है इसका साइंटिफिक नाम राइन कोड़ोन टाइपस है जो बहुत ही धीरे चलने वाली फीस है क्योंकि इसका वजन बाकी वेल्स के मुकावले काफी ज़्यादा होती है इनकी लंबाई के बारे में बात करें तो इनकी लंबाई 45 फिट और वजन 18,000 किलोग्राम तक का होता है इनमें से तो कुछ मचली 115 साल तक जिवित रहती है दोस्त पाइथन और एनाकॉंडा को सबसे बड़े सापों में गीना जाता है पर ये दोनों ही टाइटन ओबाई के सामने कुछ भी नहीं है इनकी लंबाई 42 फिट और वजन 1200 किलोग्राम तक का होता था माना जाता है कि ये भयानक साप साउथ अमेरिका के जंगल में 6 करोड साल पहले पाये जाते थे ये बीना जहर वाला साप था जो अपने सिकार को अपने पूंट से लपिट कर मार देते थे जैसा आपने इनाकॉंडा मूवी में भी देखा होगा सन 2009 में पहली बार इसका कंकाल कोलंबिया की कोईला खाधान में पाया गया ये एक मात्र ऐसा साप था जो डाइनासोर जैसे जनवारों को मानने की ताकत रखता था नमबर एक क्रोनोसोरस दोस्तों ये दुनिया का सबसे बड़ा पिलोसोरस था ये चोटी गरदन वाला पिलोसोरस था जिसकी लंबाई 32 फीट और वजन 11,000 किलोग्रम तक का होता था माना जाता है कि 15 करोड साल पहले ये समुदर में राज करता था दोस्तों इस खुखार मशली के बारे में ज्यादातर लोग पहले से ही जानते होंगे क्योंकि होलिवूड में इसके उपर 2018 में मूवी भी बन चुकी है मेगालोडोन को दुनिया की सबसे बड़ी सार्क होने का टाइटल भी मिल रखा है इसके नाम का मतलब ग्रीक में बड़े दाथ होता है और इससे आप समझ गये होंगे कि इसका मूव और जबड़ा कितना बड़ा होता होगा इसकी लंबाई 16 फिट और वजन 17,000 किलोग्रम तक का होता था ये मचली अपना पेट डॉल्फिन, वेल और चोटी सार्क को खा कर भरती थी वैसे तो ये एक करोट साल पहले ही बिलूप तो हो गई है पर कुछ लोगों का मानना है कि ये अभी भी समुदर की गहराई में जिन्दा हो सकती है दोस्ते इस्पाइनोसोरोस को 1993 के फर्स्ट जुरासिक मुवी में दिखाया गया था इस्पाइनोसोरोस का ये नाम इसके बाहर निकलने स्पाइनल वर्न की वज़े से दिया गया है ये दुनिया के सबसे बड़े मानसारी डाइनोसोर थे जो 16 फूट लंबे और इनका वज़न 75,000 किलोग्राम तक का होता था इतना बड़ा साइज होने के बाजूद ये सार्क और चोटे मोटे जानवारों को खाते थे इनके आवसेस नौर्थ अफरीका के कुछ इस्तानों में पाए गए हैं जिससे ये माना जाता है कि इनका राज नौर्थ अफरीका और आसपास की इलाकों में जादा था बात करें इनके बिलुक्त होने की तो चार कोड़ों साल पहले ही ये पूरी दुनिया से बिलुक्त हो गए हैं दोस्तों इसके जबड़ों में इतनी ताकत थी कि ये किसी को भी अपने तातों से फाड़ने की ताकत रखता था इस बिसालकाई मगरमच का नाम सारको सूचस इसको अब तक का सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक मगरमच होने का टाइटल भी दिया जाता है इस खुखार जनवार की लंबाई 14 फिट और वजन 9,000 किलोगरम तक का होता था और ये अफ्रीका के बुस्ट एलिफेंट से भी जादा है जियोलोजिस्ट के मुताविक ये 10 कोड़ों साल पहले 30 से बिलुक्त हो गए हैं पहली बार इसके बारे में सन 9,50 में पता चला जब फ्रेंज के जियोलोजिस्ट अलवर्ट फॉलिस्ट को सहारा रेगिस्तान में इसके सरीर के कुछ आउसेस मिले इनके मुँ में 130 नुकीले दात थे जिसकी वज़े से ये आसानी से छोटे और मेडियम साइज के डाइनसूर को मार गिराता था ये सुनकर आप समझ गये होंगे कि ये आपने समय में कितनी खतरनाक प्रजाती रही होगी दोस्तों ये सोरोपोट्स की राजा की नाम से जाना जाता है इस जानवार को धर्ती का सबसे बड़ा ही नहीं बलकि सबसे लंबा जानवार होने का टाइटल भी मिल रखा है इनकी हाइट 22 फूट और वजन 1,00,000 किलोगरम तक का होता था इनके अंडो का ही साइज 2,30 किलो तक का होता था और अंडे से निकलने के बाद ये माज 14 यर्ज में 1,00,000 किलोगरम तक का हो जाते थे दोस्तो बुलू बेल जनवारों की लिस्ट में सबसे उपर और हो भी क्यों ना आखिर ये है ही विशाल और इतना सांदार की वरतमान में इसे सबसे बड़े जनवार की उपाधी मिल रखी है बुलू बेल का वजन 1,16,000 kg तक का हो सकता है और लंबाई 100 फिट होती है एक हट्टा-कटा हाथे भी इस जीव का मुकावला नहीं कर सकता इनकी तेरने की स्पीट 13 किलोमीटर पर हवर की है ये बहुत चोकाने वाली बात है क्योंकि इतने बड़े साइज के साथ हिलना भी बहुत मुश्किल हो जाता है इतिहास में उड़ने वाला सबसे बड़ा जीव है साउथ अफ्रीका का ये उड़ने वाला विसाल जानवार भी था जो एक हवाय जहाज की जितना लंबा है जो आज से 72 मिलियन सालों से पहले इस पिर्थिवी पर हुआ करता था इसकी लंबाई 32 फिक और ये आपने पंखो को 45 फिक तक फेला सकता था और ये 17 से 18 मिल परती घंटे के रवतार से उड़ सकता था और ये खाने के मामले में पूरी तरह से मान सारी है जो आपने लंबे चोच से समुद्र से मश्रियों को निकाल कर खाता रहता था नमबर वन लाइगर दोस्तों लाइगर हाली में इंसा छोड़ देता है इनी लाइगर में से एक हरकुलस जिसका जन्व हुआ यूएस के साउथ को रोलीना में ये एक जनवार है अगर लाइन और टाइगर की बात की जाए तो इनका वजन होता है कर फोर अंड्रेट से 600 किलोगराम तर वहीं हरकुलस का वजन 1000 किलोगराम है इसी स हुआ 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 है